Hello friend, welcome back to my YouTube channel. आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक न्यू रेसिपी, एकदम khatta meetha Achar. इसे आप मुरब्बा भी बोल सकते हैं। ये आम का हमने मुरब्बा या khatta meetha Achar भी इसे बनाया। तो चलिए इस रेसिपी को बना ले, बनाने के लिए देख लेते हैं। हम लेंगे इस रेसिपी को बनाने के लिए, आप भी चाहते हैं तो अपना घर में बना सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़रूर से देखिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिया था एक के जी आम। एक के जी आम को लेकर हम छील लेंगे। तो पहले इसके छिलके को हम निकाल लेते हैं। तो देखिए इसके छिलके को निकालने के लिए एकदम मोटा हल्का छिलका निकालना है, एकदम थोड़ा सा भी ग्रीन नहीं रहना चाहिए। तो सभी के छिलके इसी तरह हम उतार लेंगे। हमने एक के जी कच्चा आम लिया है, ये सभी बड़े साइज़ के आम थे। तो इधर आगे के साइड को काट लेते हैं। इस आम में बहुत ही आठी होते हैं, ये बहुत ही कड़ा होता है, तो इसे चाकू से नहीं कटेंगे, इसे हम दाव से काटेंगे या हंसुआ से भी आप काट सकते हैं। आपको कौन सा साइज़ पसंद है जो साइज़ काट सकते हैं। हम दो साइज़ हमने काट के दिखाया, एक ठो गोल एक ठो ऐसा साइज़ का, हमने लंबे लंबे साइज़ के कभी काट सकते हैं। आप कोई भी साइज़, जो साइज़ आपको पसंद आए, हमने गोल वाला आधा और ऐसे लंबे वाला आधा साइज़ काट कर दिखाए हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाने के लिए पहले सबसे पहले हम आम को एक बड़ा बर्तन लेकर उसमें धोएंगे। तो आप कोई भी बड़ा बर्तन ले लीजिए, उसमें आम को हम धो लेंगे। इसी तरह आम को दो तीन पानी से धो धो धोकर ले निकाल लेना है और छान कर रख देना है। इसका पानी एकदम निकल जाना चाहिए। तो एक ठो हमने दो कढ़ाई बैठाई, एक छोटी कढ़ाई एक बड़ी कढ़ाई। इसमें लेंगे दो चलपत्ते बड़ी कढ़ाई में हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब सौंफ, आधा चम्मच जीरा। जीरा डाले हैं। इसमें डालेंगे रिफाइन ऑयल। आप रिफाइन ऑयल या घी में भी बना सकते हैं। तो थोड़ी सी हमने दो चम्मच बड़े चम्मच से रिफाइन ऑयल डाल दिए हैं। अभी इसको लाल होने देंगे, तभी डालेंगे हम आम इसमें। तो चलिए ये सभी मसाले हमारे लाल हो चुके थे, तभी डाल देते हैं आम। सभी आम को इसमें हम ऐड कर देंगे। सभी आम को हमें दस से पंद्रह मिनट तक भूनना होगा। जैसे आप आलू उलू फ्राई करते हैं वैसे ही आम को भी थोड़ा सा हमें फ्राई कर लेना है। तो चलिए आम को भून लेते हैं। ज़्यादा नहीं भूनना होगा, थोड़ा सा कड़ापन रहे तभी हम निकाल लेंगे, क्योंकि aam ka murabba बनाने से आम बहुत ही जल्दी गल जाता है। तो देखिए इधर एक हमने और बड़ी कढ़ाई, छोटी कढ़ाई बिठाई थी, तो इसमें डालेंगे मसाले भूनने के लिए। तो अभी डाल दी एक बड़े चम्मच सौंफ, एक बड़े चम्मच जीरा। अभी इन सबको भून लेते हैं दोनों को मसाले को हल्का लाल ब्राउन होने तक। तभी इसमें डालेंगे चार तीखी वाली मिर्च। आम में डाल देंगे थोड़ा आधा चम्मच के करीब नमक।
नमक ज़्यादा नहीं डालना है, हमें आधे चम्मच के करीब ही डालना है एक के जी, क्योंकि हमारा आम है। तो चलिए थोड़ी देर हमें इसे पकने देते हैं। तो देखिए हमारा मसाला इधर भून चुका था, तो अब इसमें डाल देते हैं मिर्ची। लाल मिर्च एकदम डालना है, आप तीखे वाले ही लाल मिर्च डाल देते। तो अभी मसाले को हम में थोड़ा सा आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। देखिए हमने आधा चम्मच के करीब नमक ऐड कर दिया। अब मसाले हमारे बिल्कुल खड़ा भूनकर रेडी हो चुके थे। इतना ही मसाला हमारा भुनना है। मसाले को गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे। आम में भी अब हम चार लाल मिर्च डाल देंगे। तोड़ना नहीं है मिर्च को, ऐसे ही डाल देना, एकदम खड़े मिर्च डालना है हमें। आम भी हमारा भूनकर रेडी हो चुका था। एक के जी आम के लिए तो ये मसाले को हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। एक के जी आम में आप तीन सौ ग्राम के करीब गुड़ ले लीजिएगा। ये तीन सौ ग्राम हमारा गुड़ था। आप कोई भी गुड़ ले सकते हैं, आपको गुड़ में नहीं बनाना है तो चीनी में बना सकते हैं। गुड़ में बनाना बहुत ही हेल्दी होता है, इसे कोई भी खा सकता है, शुगर का भी पेशेंट खा सकता है, कोई भी खा सकता है। तो आम को हमने निकाल दिया था। अभी इसी कढ़ाई में हम गुड़ डाल देंगे, इसी कटोरी से डाल देंगे एक कटोरी पानी। आप माप याद रखिएगा, तीन सौ ग्राम गुड़ और एक कटोरी हमने पानी लिया था उसी कटोरी से। अभी इसे पूरा पिघलने देंगे। मसाले हमारे ठंडे हो चुके थे। मसाले को दरदरा मोटा पीसने के लिए हमने सिलोटी का यूज किया था। आपके घर में ये नहीं तो नहीं होगा तो खल पे भी आप लगा कूट सकते हैं। जो खल होता है कूटने वाले मसाले, उसमें भी आप कूट कर दरदरा बना सकते हैं। ये देखिए हमारा पाग एकदम बिल्कुल चाशनी तैयार हो चुका था। तो अभी डाल देते हैं इसमें आम। सभी आम को डाल देंगे और थोड़ी सी हम पानी डाल देंगे। इसी प्लेट से हम थोड़ी सी एकदम पानी डालेंगे और इसे हम पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। इसे हमें अच्छे से पकाना पड़ेगा। दस से पंद्रह मिनट के करीब आपको पकाना है इसे। तभी बाकी बचे हुए मसाले को हमने जो भून कर रखा था उसको बाद में हम डालेंगे। तो चलिए इसे पकने देते हैं। तो वीडियो किसको अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर भी ज़रूर से कीजिएगा फ्रेंड, और वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। हमारी रेसिपी कैसी लगी, आम का khatta meetha Achar या मुरब्बा रेसिपी कौन कौन बनाना चाहता है ज़रूर हमें बताइए कमेंट करके फ्रेंड। इस आम की चटपटा रेसिपी कैसी लगी आपको? तो देखिए आम थोड़ा हमारा पक भी चुका था, तो अभी हम थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसे चेक कर लेंगे। तो ये अभी बहुत ही अभी कड़ा था थोड़ा, तो और दस मिनट के करीब हम पकने देंगे। तो थोड़ी डालेंगे लाल मिर्च हम तीखी वाली, थोड़ा तीखा और खट्टा खट्टापन चटपटा अच्छा लगता है तो आप थोड़ी गोल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। नहीं तो मसाले को आपको पसंद नहीं, तीखा नहीं पसंद है, मीठा पसंद है तो मसाले को आप रहने दे। ये लाल मिर्च और गोल मिर्च पाउडर नहीं डालना है। तो अभी पक्का रेडी हो चुके थे जो हमने पाउडर मसाला बनाया था, अब उसकी बारी आती है डालने की। तो उसकी ये पाउडर मसाला पहले हम एक चम्मच पूरा भर कर डालेंगे और बाद में थोड़े हम बाद में डालेंगे। एक चम्मच भर कर डालने के बाद इसे दो से तीन मिनट अब पकाना होगा।
मसाले डालने के बाद अच्छे से हम पकने देंगे दो से तीन मिनट और। देखिए मसाले डालने के बाद अच्छे से हमें चला लेना है बिल्कुल उलट पलट कर, ताकि हमारे मसाले सभी आम में मिल जाएंगे। तो देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा फ्रेंड, बहुत ही पसंद आते ही ये सभी को रेसिपी आम के दिनों में। तो देखिए आम बिल्कुल हमारा पक चुका है। तो आप ऐसे ही चेक कर कर देख लीजिएगा, नहीं तो कोई कोई आम होता है जल्दी, इतना जल्दी पिघल जाता है कि अच्छा नहीं लगता, वैसे हलवा जैसा हो जाता है। तो आपको थोड़ा आम कड़ा ही रखना है, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा इसका। तो चलिए अब हम इसके गैस को बंद कर देते हैं और एक चम्मच और मसाला हम गैस बंद करने से पहले इसमें ऐड कर देंगे। तो दो चम्मच हमने मसाले डाले थे। आपको मसाले कम लग रहे होंगे तो ऊपर से भी आप छिड़क कर खा सकते हैं। आप याद रखिएगा फ्रेंड, दो चम्मच हमने मसाले डाले थे, बाकी बचे मसाले को हमने अभी रखा था। तो इसकी गैस को अब बंद कर देंगे। आपको ग्रेवी नहीं खानी हो तो ग्रेवी ग्रेवी को सुखा भी सकते हैं। तो हमने थोड़ी सी ग्रेवी रख दी थी जिससे इसके स्वाद और भी अच्छा लगता है। तो चलिए ये बिल्कुल अब रेडी हो चुका था। अब इसे हम ठंडा करने के लिए रख देते हैं। तभी आपको एक प्लेट में हम सर्व करके दिखाएंगे कितना स्वादिष्ट हमारा रेसिपी बनकर तैयार हो गई। तो देखिए फ्रेंड, ये हमारा आम का मुरब्बा है, आम का चटपटा अचार बनकर तैयार हो चुका था। इसे आप एक से दो महीने तक रख भी सकते हैं फ्रिज में स्टोर करके। आप इसको, इसके किसको किसको ये रेसिपी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। अब वीडियो पसंद आई तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा फ्रेंड। तो चलिए मिलेंगे इसी तरह नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए। मेरे चैनल को जरा फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो मिलेंगे इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए। बाय बाय फ्रेंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह। हर रोज़ शाम चार बजे या तीन बजे आप मेरी वीडियो।